कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर बिटकॉइन के बारे में बात करेंगे, Ethereum के बारे में बात करेंगे और एक अल्ट कॉइन है उसके बारे में बात करेंगे। बिटकॉइन का प्राइस फिलहाल चल रहा है सिक्सटी नाइन थाउजेंड डॉलर के आसपास। कुछ ही टाइम पहले सेवेंटी थाउजेंड डॉलर के आसपास हमें देखने को मिला आज ही के दिन। बिटकॉइन का चार्ट आप यहाँ पे देख रहे होंगे, ऊपर यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है वो फेस कर रहा है, जो कि प्रीवियस वीडियो के अंदर भी बात की थी कि भाई यहाँ पे ग्रीन लाइन हमने लगा के रखा है। यहाँ से प्राइस बार बार रिजेक्ट हो रहा है। तकरीबन मार्च महीने के आसपास ये रेंज बनाना शुरू किया है। मार्च महीने से रेंज के अंदर ही है, बार बार ऊपर रेजिस्टेंस लेता है और नीचे गिर जाता है, अगेन ट्राई करता है गिर जाता है, अगेन ट्राई करता है गिर जाता है। इस बार यहाँ पे देखिए, इस लाइन का यहाँ पे हमें थोड़ा सा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पर अभी थोड़ा सा हमें वेट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने एक कंफर्मेशन देने के लिए वीडियो बनाया कि थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा कि ये प्राइस यहाँ पे दूर फेंके और daily candle closing at least sixty nine thousand dollar से दूर रहे, सेवेंटी थाउजेंड डॉलर के आसपास रहे। तो मेरे हिसाब से क्लियर कि आप यहाँ पे लॉन्ग्स के ट्रेड देख सकते हैं, जो कि स्टॉप लॉस के साथ। स्टॉप लॉस आपका फिर चला जाएगा सिक्सटी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड या तो उससे नीचे अपने हिसाब से ये लाइन से नीचे लगाना है। ये ग्रीन लाइन आपको देखने को मिल रहा है, इससे नीचे नीचे आपको स्टॉप लॉस लगा के ट्रेडिंग करने हैं। टारगेट देखेगा सेवेंटी फोर थाउजेंड डॉलर के आसपास। ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, बट ये फेक आउट नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि टाइम के हिसाब से वो ट्राई के हिसाब से मुझे चांस ज़्यादा लगते हैं कि यहाँ पर ये प्राइस को ब्रेक करेगा और जैसे ब्रेक करके सेवेंटी वाला एरिया में बिटकॉइन घुसेगा फिर अल्ट्स बढ़ना शुरू हो जाएंगे। काफ़ी तेज़ी से अल्ट्स मेरे हिसाब से बढ़ना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि फिर बिटकॉइन एक नया हाई बनाना शुरू करेगा तो अल्ट में दबा के वॉल्यूम भी आने के चांस है वो बन जाएंगे।
दोस्तों नेक्स्ट
नेक्स्ट हम Ethereum के बारे में बात करने से पहले एक अल्ट्स कॉइन दिखा देते हैं, क्योंकि स्मॉल कैप एक ऐसा अल्ट्स कॉइन है, हमने लिस्ट भी दिया था और अभी प्लस के अंदर है। हो सकता है आपको याद ना हो तो मैं याद दिला दूं कि भाई प्रॉफिट बुक नहीं किया तो प्रॉफिट बुक कीजिए। और एक इसका नया एक इवेंट है एंट्री के बारे में भी मैं थोड़ा यहाँ पे बताऊंगा। दोस्तों आपको याद होगा कुछ टाइम पहले हमने एक स्मॉल कैप वाले कॉइन्स का लिस्ट जारी किया था। उस लिस्ट के अंदर एक कॉइन था सर्च। तो सर्च का यहाँ पर रिजल्ट देखेगा वीडियो बनाने के बाद, मतलब जिस टाइम पे वीडियो बनाया गया था zero point zero nine dollar के ऊपर ट्रेड कर रहा था और अभी जीरो पॉइंट नाइनटीन डॉलर के आसपास गया है और अभी करंट जीरो पॉइंट थर्टीन के ऊपर चल रहा है, मतलब डबल जितना हुआ है और अभी भी पचास साठ परसेंट प्लस के अंदर है। इस कॉइन के बारे में अगेन मैं बताना चाहूँगा, स्मॉल कैप कॉइन है जो कि इसमें रिस्क ज़्यादा है कंपेयर टू दूसरे स्ट्रॉन्ग कॉइन। बाकी यूज केस के दायरे में देखेंगे तो वेब थ्री के अंदर आता है। लाइक हम फाइल कॉइन की बात करेंगे, फाइल कॉइन अब ये प्रोजेक्ट भी उसी तरीके की कैटेगरी के अंदर आता है और अभी अगस्त महीने के अंदर एक इसका इवेंट आ रहा है, स्ट्रॉन्ग बॉक्स 2.0 लॉन्च होने वाला है। अब स्ट्रॉन्ग बॉक्स 2.0 क्या काम करेगा, आपका जो डाटा है वो सिक्योर करने की कोशिश करेगा। डाटा ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योर होगा। आप कहीं डाटा रखना चाहो तो इस प्रोजेक्ट की मदद से, स्ट्रॉन्ग बॉक्स 2.0 की मदद से आपका डाटा है वो सिक्योर कर सकते हैं डिसेंट्रलाइज तरीके से। तो इस अपडेट की वजह से हो सकता है एक जंप आपको यहाँ पे कहीं बीच में देखने को मिले। 0.13 के ऊपर चल रहा है, जो कि बहुत स्मॉल हिस्सा आप ट्राई कर सकते हैं स्टॉप लॉस के साथ। Zero point ten dollar, twelve dollar के आसपास स्टॉप लॉस भी लगाना पड़ेगा। इवेंट आने के टाइम पे हो सकता है पंप हो तो आपका यहाँ पे कुछ प्रॉफिट साइड में निकल सकता है। दोस्तों हम Ethereum के बारे में बात करेंगे अब। Ethereum का प्राइस 3328 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। Ethereum में काफ़ी ज़्यादा बुलिश न्यूज़ थे और जैसे न्यूज़ चले गए उसके बाद एक करेक्शन भी देखने को मिला। जिन टाइम पे न्यूज़ था मार्केट धीरे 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 करके Ethereum का प्राइस पहुंचा दिया था पैंतीस सौ पचास डॉलर। जैसे Ethereum का न्यूज़ आ गया, मतलब न्यूज़ ये थी कि Ethereum के स्पॉट जो ईटीएफ है वो ट्रेड होंगे। तो जैसे ट्रेड होना शुरू हो गए फिर डंप खा गया। कोई भी इवेंट आता है, इवेंट चला जाता है, उसके बाद कुछ करेक्शन आता है। और फिर अब मैं यहाँ पर ये मान रहा हूँ कि जो न्यूज़ था, इतना बुलिश न्यूज़ था कि भाई Ethereum के ईटीएफ आए, लॉन्च हुए, ट्रेड भी होना शुरू हो गए। अब धीरे धीरे करके जैसे बिटकॉइन के अंदर रैली आया था, जिस टाइम पे बिटकॉइन का ईटीएफ अप्रूव हुआ था उन टाइम के अंदर बिटकॉइन का प्राइस था forty three thousand dollar. ETF approve होने के बाद बिटकॉइन डाउन आ गया था, 38 के आसपास आ गया था। और फिर कुछ टाइम के बाद बिटकॉइन ने एक नया हाई बना दिया 73,000 डॉलर। तो वैसे ही मुझे लगता है कि Ethereum भी यहाँ से रैली करेगा और as a short term bitcoin चौहत्तर को पार करता है तो Ethereum भी छत्तीस सौ से लेकर चार हज़ार डॉलर तक पहुंच जाएगा। छत्तीस सौ से लेकर चार हज़ार, बट बिटकॉइन चौहत्तर के आसपास ट्रेड करना चाहिए। बाकी जैसे बिटकॉइन नया टारगेट बनाएगा वैसे यहाँ पर Ethereum भी आपको लॉन्ग टर्म में छः सात हज़ार आठ हज़ार डॉलर देखने को मिलने के चांस हायर हाई चांसेस है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अपडेट पसंद आया होगा। एक छोटा सा अपडेट था, बाकी आप फ्यूचर ट्रेड यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉप लॉस के साथ। थोड़ा सा मामला बुलिश बन रहा है तो ऊपर के एरिया ज़्यादा आप देख सकते हैं।